हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम उत्तराखंड जूनियर इंजीनियर सिविल का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था 20 दिसंबर 2020 को फर्स्ट शिफ्ट में, उस क्वेश्चन पेपर का पार्ट थ्री हम डिस्कस करेंगे। प्लीज़ आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। पहला क्वेश्चन है, a type of floor finish that is laid in thin layer over concrete topping is. Question में पूछा है एक प्रकार की फ्लोर फिनिश जो पतली परत में कंक्रीट की टॉपिंग पर बिछी होती है वो क्या कहलाती है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, टेराजो फ्लोरिंग कहते हैं, फ्लैगस्टोन फ्लोरिंग कहते हैं, ग्लास फ्लोरिंग कहते हैं या फिर टाइल फ्लोरिंग कहते हैं। इसे कहते हैं टेराजो फ्लोरिंग। अगला क्वेश्चन है, finishing of masonry mortar joint is called. पूछा है चिनाई मसाला जोड़ की जो फिनिशिंग होती है उसको क्या कहते हैं। पॉइंटिंग कहते हैं, वाटर प्रूफिंग कहते हैं, पेंटिंग कहते हैं या फिर ऑप्शन डी है आपका प्लास्टरिंग कहते हैं। तो चिनाई मसाला जोड़ की जो फिनिशिंग होती है उसे कहते हैं पॉइंटिंग। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a vertical portion of a step providing a support to the thread is. एक सीढ़ी का वर्टिकल पोर्शन जो ऊपरी स्टेप को टेक प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, उसे कहते हैं फ्लाइट, गोइंग कहते हैं, राइजर कहते हैं या फिर स्टेप कहते हैं। सीढ़ियों में जो ये वाला वर्टिकल पोर्शन होता है ये कहलाता है राइजर। ऑप्शन थ्री आपका सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per I S four hundred fifty six two thousand the maximum free water cement ratio for M twenty grade reinforced cement concrete is. पूछा गया है I S चार सौ छप्पन दो हज़ार के अनुसार एम ट्वेंटी ग्रेड प्रबलित सीमेंट कंक्रीट के लिए अधिकतम मुक्त जल सीमेंट अनुपात कितना होगा? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, ज़ीरो पॉइंट फोर जीरो होगा, ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव होगा, ज़ीरो पॉइंट फाइव जीरो होगा या फिर ज़ीरो पॉइंट फाइव फाइव होगा। तो आपके दिए गए ऑप्शन में से ऑप्शन फोर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, workability of concrete is measured by. Concrete की जो सुकार्यता होती है वो किससे मापी जाती है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, कंप्रेशन टेस्ट से मेजर करते हैं, फ्लो टेस्ट से मेजर करते हैं, साउंडनेस टेस्ट से मेजर करते हैं या फिर फ्लेक्सर टेस्ट से मेजर करते हैं। कंक्रीट की जो वर्केबिलिटी होती है उसे मेजर करते हैं फ्लो टेस्ट से। ऑप्शन सेकंड आपका सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, the twenty eight days characteristic compressive strength of M thirty grade concrete is. M तीस ग्रेड कंक्रीट की अट्ठाईस दिन की अभिलाक्षणिक संपीड़न सामर्थ्य कितनी होगी? तीस न्यूटन एम एम स्क्वायर होगी, पैंतीस न्यूटन एम एम स्क्वायर होगी, पैंतालीस न्यूटन एम एम स्क्वायर होगी या फिर साठ न्यूटन एम एम स्क्वायर होगी। एम थर्टी ग्रेड कंक्रीट की अट्ठाईस दिन की कैरेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ होगी thirty newton M M square. Option A आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ready mix concrete technology employ retarders for the purpose of, यानी तैयार मिश्रित कंक्रीट तकनीक में उद्देश्य के लिए मंदक का उपयोग करते हैं। ऑप्शंस आपको दिए हैं, increasing the water cement ratio, यानी वाटर सीमेंट रेशियो को इंक्रीज करने के लिए, increasing the compressive strength, compressive strength को इंक्रीज करने के लिए, इंक्रीजिंग द ड्यूरेबिलिटी, स्थायित्व में वृद्धि के लिए, या फिर रिटेनिंग द स्लम्प.
Ready mix concrete technology में रिटार्डर का यूज किया जाता है रिटेनिंग द स्लम्प के लिए। ऑप्शन फोर आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the aspect ratio of the fibre is the ratio of. रेशो का अभिमुखता अनुपात किसका अनुपात होता है? ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, वॉल्यूम टू एरिया यानी आयतन का क्षेत्रफल से अनुपात होता है, वॉल्यूम टू वेट आयतन का वजन से अनुपात होता है, या फिर लेंथ टू डायामीटर लंबाई का व्यास का अनुपात होता है, या डायामीटर टू लेंथ व्यास की लंबाई का अनुपात होता है। फाइबर का एस्पेक्ट रेशियो होता है, ये रेशियो होता है लेंथ टू डायामीटर का। ऑप्शन थ्री आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, polymer impregnated concrete is an excellent material for. Question में आपसे पूछा है बहुलक संसेचित कंक्रीट जो है वो किसके लिए एक एक्सीलेंट मटेरियल है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, हाई राइज बिल्डिंग्स के लिए है, या फिर marine and under water applications के लिए है, रेलवे स्लीपर्स के लिए है, या फिर एयरपोर्ट रनवे के लिए है। तो आपकी जो पॉलीमर इम्प्रिग्नेटेड कंक्रीट है वो एक एक्सीलेंट मटेरियल है marine and under water application के लिए। ऑप्शन सेकंड आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, the concrete produced by using fly ash and alkali activator solution along with aggregate is. यहाँ पर पूछा है एग्रीगेट के साथ साथ फ्लाई एश और क्षार एक्टिवेटर सोल्यूशन का घोल बनाकर उपयोग करके उत्पादित कंक्रीट बनाया जाता है। ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, जियोपॉलीमर कंक्रीट बनाते हैं, फाइबर रेनफोर्स्ड कंक्रीट बनाते हैं, रैपिड हार्डनिंग कंक्रीट बनाते हैं, या फिर नो फाइंस कंक्रीट बनाते हैं। इन सब का यूज करके बनाई जाती है जियोपॉलीमर कंक्रीट। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the process of compaction of concrete helps to. Concrete के जो कंपैक्शन का प्रोसेस होता है वो किसमें हेल्प करता है? इंक्रीज इट्स वॉल्यूम यानी इसके आयतन को बढ़ाने में, इंक्रीज द परमेबिलिटी पारगम्यता को बढ़ाने में, डिक्रीज द स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ को घटाने में, या फिर इंक्रीज इट्स डेंसिटी यानी इसके घनत्व को बढ़ाने में। कंक्रीट में जो कंपैक्शन का प्रोसेस होता है वो हेल्प करता है डेंसिटी को इंक्रीज करने में। ऑप्शन फोर आपका सही रहेगा। आज के इस वीडियो में हमने उत्तराखंड जूनियर इंजीनियर सिविल का जो आपका एग्ज़ाम हुआ था 20 दिसंबर 2020 को फर्स्ट शिफ्ट में, उस क्वेश्चन पेपर का पार्ट थ्री हमने डिस्कस कर लिया है। बाकी के पार्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। अब आप हमसे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम चैनल पर भी जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें।